हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है भूमि खरीदने से पहले भूमि की कौन सी ऐसी स्थितियाँ हैं जिन पर विशेष ध्यान देना होता है, और यदि हम भूमि की स्थिति पर ध्यान नहीं देते हैं तो सबसे पहली गलती हम भूमि खरीदने में ही कर देते हैं। इसलिए आप कभी भी प्लॉट खरीदते हैं तो सबसे पहले उसके ढलान को अवश्य देखें, उस भूमि की ऊंचाई और ढलान वाली स्थिति अवश्य देखें, कहाँ से भूमि ऊंची है, कहाँ नीची है। इस स्थिति को यदि आप नहीं देखते हैं तो आपको बहुत बड़ा नुकसान भोगना पड़ सकता है, क्योंकि आज के समय में भूमि को खरीदना बहुत ही विलक्षण और महंगी बात है, बहुत अधिक पैसा लगता है। उसके बाद यदि आप उल्टी सीधी भूमि खरीद लेते हैं, प्लॉट खरीद लेते हैं, तो आपको केवल और केवल हताशा, वास्तु दोष और फिर उसके बाद निवास के बाद अन्य समस्याएं उत्पन्न होती है। हमारे ज्योतिष शास्त्र में पाँचवीं शताब्दी में अर्थात सन चार सौ निन्यानवे में ज्योतिष के महान विद्वान वराह मिहिर का जन्म हुआ और उन्होंने बृहत संहिता लिखी, इसके साथ ही पंच सिद्धांतिका भी लिखी। तो ज्योतिष के साथ साथ उन्होंने वास्तु में भी बहुत ज़बरदस्त बातें लिखी है और वहाँ पर भूमि को अलग-अलग नामों से उल्लेखित किया है, जिसमें 26 प्रकार की भूमियों का नाम वराह मिहिर ने लिखा है और उसमें कौन-कौन सी भूमि किस प्रकार के फल देती है इसके बारे में भी लिखा है। तो आज मैं आपको भूमि खरीदने से पहले वराह मिहिर द्वारा रचित भूमि के 26 प्रकार कौन-कौन से हैं और कैसी भूमि खराब रहती है, कैसी भूमि अच्छी रहती है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहली भूमि कहलाती है गोविथी भूमि। वराह मिहिर ने गोविथी भूमि के बारे में लिखा है कि जो भूमि पश्चिम में ऊंची हो, पश्चिम दिशा में ऊंची हो और पूर्व दिशा में नीची हो, उसे गोविथी कहते हैं। ऐसी भूमि पुत्र संतान की वृद्धि करती है। पूर्व में ढलान हो, पश्चिम में ऊंची हो, ऐसी भूमि पुत्र संतान की वृद्धि करती है और अनेक मामलों में शुभ होती है।
द्वितीय प्रकार की जलविथि भूमि बताई है, जो भूमि पूर्व में ऊँची है और पश्चिम में नीची हो, ऐसी भूमि जलविथि कहलाती है। यह भूमि शुभ नहीं होती है और संतान अन्य पारिवारिक समस्याएँ भी ऐसी स्थिति में बनती है। तीसरी प्रकार की भूमि होती है यमविथि। जो भूमि उत्तर में ऊँची हो और दक्षिण में नीची हो, उसे यमविथि कहते हैं। ऐसी भूमि, जैसा कि मैं बता चुका हूँ पहले भी एक वीडियो में, कि उत्तर में ऊँची हो दक्षिण में नीची हो, ऐसी भूमि अच्छी नहीं होती तो यह घर में बीमारियाँ लाती है, परिवार के सदस्यों के स्वास्थ्य में गिरावट लाती है। अब चतुर्थ स्थिति को समझेंगे, गणविथि। जो भूमि दक्षिण में ऊँची हो और उत्तर में नीची हो, उसे गणविथि भूमि कहते हैं और ऐसी भूमि आरोग्य लाभ देती है। इसलिए उत्तर में नीची हो दक्षिण में ऊँची हो, ऐसी भूमि बहुत शुभ होती है, लाभ देने वाली होती है और घर में आरोग्य लाभ भी देती है, अर्थात बीमारियाँ नहीं होती है। अब पांचवी भूमि भूत विथि। जो भूमि ईशान कोण में ऊँची और नैऋत्य कोण में नीची हो, ईशान अर्थात पूर्व और उत्तर के बीच वाला कोना और नैऋत्य अर्थात पश्चिम और दक्षिण के बीच वाला कोना, तो नैऋत्य में नीची हो, उत्तर में ईशान कोण हो, वहाँ पर ऊँची हो, ऐसी भूमि महाकष्टदायक भूत विथि भूमि होती है। छठी है नागविथि। जो भूमि आग्नेय कोण में ऊँची और वायु कोण में नीची हो, उसे नागविथि कहते हैं। यह भूमि धन देने वाली होती है। अग्नि कोण का सीधा अर्थ है पूर्व और दक्षिण के बीच वाला कोना और वायु कोण का अर्थ है पश्चिम और उत्तर के बीच वाला कोना। तो वायु कोण में नीची हो, अग्नि कोण में ऊँची हो, ऐसी भूमि अच्छी रहती है, नागविथि कहलाती है। तो मैंने आपको यहाँ पर छह प्रकार की भूमियाँ तो बता दी। अब सातवीं प्रकार की भूमि होती है वैश्वानर विथि भूमि। जो भूमि वायव्य कोण में ऊँची हो और अग्नि कोण में नीची हो, उसे वैश्वानर विथि कहते हैं। ऐसी भूमि नाश करती है, विशेषकर धन का नाश करती है। अब आठवीं धन विथि। जो भूमि नैऋत्य कोण में ऊँची हो और ईशान कोण में नीची हो, उसे धन विथि कहते हैं। ऐसी भूमि खूब लक्ष्मी देती है, अच्छी रहती है। नवी पितामह वास्तु भूमि कहलाती है। जो भूमि पूर्व और अग्नि कोण में, अर्थात जो भूमि पूर्व और अग्नि कोण के मध्य में ऊँची हो और पश्चिम और वायु कोण के मध्य में नीची हो, उसे पितामह वास्तु भूमि कहते हैं। यह भूमि मनुष्यों को सुख देने वाली होती है। अब दसवीं है सुपत वास्तु। जो भूमि अग्निकोण और दक्षिण कोण, दक्षिण के मध्य ऊँची हो, अग्निकोण और दक्षिण के मध्य ऊँची होकर वायु कोण और उत्तर के मध्य नीची हो, उसे सुपत वास्तु भूमि कहते हैं। यह भूमि सर्वकर्म योग्य होती है, शुभ होती है। इसके बाद ग्यारहवीं है दीर्घायु वास्तु, जो भूमि उत्तर और ईशान कोण में, भूमि उत्तर और ईशान कोण, उत्तर और ईशान कोण जो होता है उसके मध्य नीचे होकर नैऋत्य कोण और दक्षिण कोण के मध्य ऊँची हो, उसे दीर्घायु नामक वास्तु भूमि कहते हैं। यह भूमि बहुत उत्तम होती है एवं वंश की वृद्धि में सहायक होती है। अगला है जो बारहवां अंक, बारहवां भूमि का प्रकार है, पुष्यक वास्तु भूमि। जो भूमि ईशान कोण और पूर्व के मध्य भाग में नीची हो तथा नैऋत्य और पश्चिम के मध्य ऊँची हो, उसे पुण्यक नामक वास्तु भूमि कहते हैं। यह भूमि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य के लिए शुभ फलदायी होती है। तो इस बात को भी आप नोट कर लें। अगली अपत वास्तु, जो भूमि पूर्व दिशा और अग्निकोण के मध्य में नीची होकर वायु कोण और उत्तर के मध्य ऊँची हो, उसे अपत नामक वास्तु भूमि कहते हैं। इसमें रहने से मनुष्य को रोग होता है। इस बात को भी नोट कर लें। अब रोग कर वास्तु भूमि, ऐसी भूमि जो भूमि अग्निकोण और दक्षिण के मध्य में नीची होकर वायु कोण और उत्तर के मध्य ऊँची हो, उसे रोग कर नामक वास्तु भूमि कहते हैं। इसमें रहने से मनुष्य को रोग होता है। तो इसे भी आप नोट कर लें। अर्गल वास्तु भूमि, जो भूमि नैऋत्य कोण तथा दक्षिण में, दक्षिण के मध्य नीची होकर ईशान कोण और उत्तर के मध्य में ऊँची हो, उसे अर्गल वास्तु भूमि कहते हैं। ध्यान से सुने, जो भूमि नैऋत्य कोण, नैऋत्य कोण का क्या अर्थ हुआ? दक्षिण और पश्चिम के बीच वाला कोण तथा दक्षिण के मध्य नीची होकर, दक्षिण का मध्य भाग जो है वहां नीची होकर ईशान कोण और उत्तर के मध्य में ऊँची हो, उसे अर्गल वास्तु भूमि कहते हैं। ऐसी भूमि ब्रह्म महापापों को दूर करती है, लेकिन उत्तर और मध्य की, उत्तर के मध्य में ऊँची हो तो यह शुभ कहलाती है। अब यहाँ पर उत्तर में नीची नहीं है, लेकिन जो स्थिति बताई है उसे आपको समझना होगा। अगली है शमशान वास्तु भूमि। ऐसी भूमि जो भूमि ईशान कोण और पूर्व के मध्य में ऊँची होकर पश्चिम और नैऋत्य कोण में नीची हो, उसका नाम शमशान वास्तु भूमि है। यह भू स्वामी के कुल का नाश करती है। कहने का तात्पर्य यह हो गया कि अगर ईशान कोण में बहुत ऊँची हो भूमि और नैऋत्य कोण में नीची हो, ऐसी स्थिति ठीक नहीं होती, तो इसे भी आपको नोट करना होगा। स्नेक वास्तु भूमि, जो भूमि अग्नि कोण में नीची होकर, अग्नि कोण अर्थात पूर्व और दक्षिण के बीच का कोना, उसमें तो नीची हो होकर नैऋत्य ईशान और वायव्य में ऊँची हो, तीनों तरफ ऊँची हो और अग्निकोण में नीची हो, तो यह शयनक वास नामक वास्तु भूमि कहलाती है। ऐसी भूमि जो घर का मालिक है उसके लिए अच्छा नहीं है और उसके स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा नहीं होता है। स्वमुख वास्तु भूमि, जो भूमि ईशान कोण, अग्नि कोण और पश्चिम कोण, ध्यान से सुनिए, ईशान कोण, अग्नि कोण और पश्चिम में ऊँची होकर नैऋत्य कोण में नीची हो, वाप, वापस वही बात हो गई, यह भी शुभ नहीं होती। नैऋत्य में दक्षिण में नीची भूमि अच्छी नहीं होती है, इस बात को तो नोट करना ही है। तो जो भूमि ईशान कोण, अग्नि कोण और पश्चिम में ऊँची होकर नैऋत्य कोण में नीची हो, उसे स्वमुख नामक भूमि कहते हैं। ऐसी भूमि में रहने वाला प्राणी दुखी रहता है, आय की कमी रहती है, दरिद्रता रहती है, दुख कष्ट रहते हैं। ब्रह्म वास्तु भूमि, जो भूमि नैऋत्य कोण, अग्नि कोण और ईशान कोने में ऊँची होकर पूर्व तथा वायव कोण में नीची हो, उसे ब्रह्म वास्तु कहते हैं। ऐसी भूमि मनुष्यों के लिए सदा बुरी है। तो ऐसा भी यहाँ लिखा हुआ है। तो यह ब्रह्म वास्तु वाली भूमि को भी आपको ध्यान में रखना होगा, क्योंकि भूमि उबड़ खाबड़ होती है। प्लॉट खरीदते समय यदि प्लॉट उबड़ खाबड़ हो, समतल ना हो, तो उसे समतल करके ही, और विशेषकर ईशान कोण में ढलान हो, उत्तर में ढलान हो, ऐसा बनाकर ही मकान बनाना चाहिए। छत के पानी का निकास जो है वह भी उत्तर में शुभ रहता है, ईशान में बहुत शुभ रहता है, पूर्व में भी शुभ रहता है। लेकिन यदि नैऋत्य में है, दक्षिण में है, आग्नेय में यदि छत के पानी का ढलान है तो ऐसी स्थिति ठीक नहीं होती, तो इस बात को भी नोट कर लें। अब अगला है स्थावर वास्तु भूमि, जो भूमि अग्नि कोण में तो ऊँची है और नैऋत्य कोण, ईशान कोण और वायु कोण में नीची होती है, उसे स्थावर वास्तु भूमि कहते हैं। ऐसी भूमि बहुत ही शुभ रहती है, अच्छी रहती है। तो इस बात को भी आपको, क्योंकि ईशान कोण और वायु कोण में नीची है। ईशान कोण कौन सा हुआ? पूर्व और उत्तर के बीच का कोना, और वायु कोण पश्चिम और उत्तर के बीच का कोना, यहाँ पर नीची भूमि अच्छी होती है। स्थंडिल वास्तु भूमि, जो भूमि नैऋत्य कोण में ऊँची हो तथा अग्नि कोण, वायु कोण और ईशान कोण में नीची हो, उसे स्थंडिल वास्तु कहते हैं। यह सभी प्राणियों के लिए शुभ होती है। तो कुल मिला के इस वीडियो का माध्यम यही है कि आप यह समझें कि भूमि का ढलान देखना बहुत ही आवश्यक है। शांडुल वास्तु भूमि, जो भूमि ईशान कोण में ऊँची होकर अग्नि कोण, नैऋत्य कोण और वायु कोण में नीची हो, उसे शांडुल वास्तु भूमि कहते हैं। यह सभी प्राणियों के लिए अशुभ होती है। नोट कर ले मैं, तो इसे ध्यान देना होगा क्योंकि नैऋत्य कोण और वायु कोण में नीची है, तो नैऋत्य कोण भी आ गया अगर ऊंचाई में या नीची स्थिति में, तो यह अशुभ स्थिति हो जाती है। सुस्थान वास्तु, जो भूमि नैऋत्य कोण और ईशान कोण में ऊँची होकर वायु कोण में नीची हो, उसे सुस्थान वास्तु कहते हैं। ऐसी भूमि ब्राह्मणों के लिए अति उत्तम होती है। जो ब्राह्मण हैं उनके लिए बहुत शुभ होती है। सुतल वास्तु भूमि, जो भूमि पूर्व दिशा में नीची हो, ध्यान से सुने, पूर्व दिशा में नीची हो, नैऋत्य कोण, वायु कोण और पश्चिम में ऊँची हो, नैऋत्य, वायु कोण और पश्चिम में ऊँची हो, उसे सुतल वास्तु कहते हैं। ऐसी भूमि क्षत्रियों के लिए अति उत्तम होती है। चर वास्तु भूमि, जो भूमि उत्तर दिशा, ईशान कोण और वायु कोण में ऊँची होकर दक्षिण में नीची हो, उसे चर वास्तु कहते हैं। ऐसी भूमि वैश्यों के लिए अति उत्तम होती है। स्वमुख वास्तु, जो भूमि पश्चिम दिशा में नीची होकर ईशान कोण, पूर्व दिशा और अग्नि कोण में क्रम से ऊँची हो, उसे स्वमुख वास्तु भूमि कहते हैं। ऐसी भूमि शूद्रों के लिए अति उत्तम होती है। तो ये जो 26 प्रकार की बातें हैं आपने समझ ली, जहाँ की मैंने आपको बताया कि यदि नैऋत्य कोण, दक्षिण कोण, दक्षिण दिशा, नैऋत्य दिशा अर्थात दक्षिण पश्चिम के बीच का कोना, यहाँ पर भूमि नीची नहीं होनी चाहिए। अर्थात भूमि का ढलान हमेशा उत्तर में हो, ईशान कोण में हो, पूर्व में हो, वायव्य कोण में हो तो शुभ रहेगा। लेकिन यदि दक्षिण में है, पश्चिम में भी मध्यम रहता है, लेकिन उत्तर, ईशान, पूर्व यह श्रेष्ठ दिशा है, इसी में प्लॉट का ढलान, भूमि का ढलान होना चाहिए। पानी की निकासी ईशान कोण, उत्तर दिशा, पूर्व दिशा में होनी, फिर उसके बाद वायु कोण फिर पश्चिम, फिर आग्नेय, फिर दक्षिण और सबसे अंतिम नैऋत्य। तो इस बात को समझना होगा। और यहाँ पर अंत में मैं आपको दिशाओं के लिए भी एक चार्ट को डाल रहा हूँ, इसे आप ध्यान से देख लें, इससे आपको दिशाओं का भी ज्ञान हो जाएगा। तो यह वराह मिहिर जी ने आज से 1500 साल पहले ही लिख दिया कि भूमि कौन सी शुभ होती है, कौन सी अशुभ होती है, और 26 प्रकार के नाम भी दिए हैं उन्होंने, क्योंकि प्लॉट उबड़ खाबड़ होते हैं। वैसे आजकल तो सभी लोग प्लॉट खरीदने से पहले उसे समतल कर देते हैं, एक समान कर देते हैं, लेकिन ढलान को देखना अति आवश्यक है। तो यह वीडियो केवल प्लॉट के ढलान, भूमि के ढलान पर आधारित है और भूमि का ढलान किस दिशा में होना चाहिए आपको इसे सही तरीके से समझना होगा और उसके बाद ही प्लॉट को खरीदना होगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।